एक छोटा सा गांव था जहां सभी लोग एक दूसरे को जानते थे। हर दिन की तरह एक दिन भी ऐसा ही था जब गांव के पोस्टमास्टर ने एक पार्सल को गांव के सबसे बड़े घर पे छोड़ दिया।
पर इस पार्सल में कुछ अलग था। उसमें एक चिट्ठी थी जिस पे लिखा था, इसे खोलने से पहले तीन घंटे तक मत खोलना।
सभी लोग अपने काम में मसरूफ थे, लेकिन पार्सल ने सबको क्यूरियस किया। तीन घंटे बीत गए और सब लोग उस पार्सल के साथ एक साथ खड़े हो गए।
पोस्टमास्टर ने कहा, अब समय आ गया है इसे खोलने का।
सबने साथ मिलकर पार्सल को खोलने की कोशिश की, पर क्या देखा, उसमें सिर्फ एक और चिट्ठी थी जिसमें लिखा था, अभी भी जल्दी मत करो और इस चिट्ठी को तीन मिनट तक पढ़ने से पहले उस खोलने की कोशिश मत करना।
सब लोग हैरान हो गए। क्या राज था इस पार्सल में? तीन मिनट का इंतजार और शुरू हुआ। टेंशन बढ़ गई। तीन मिनट बीत गए और फिर से सब एक साथ चिट्ठी को पढ़ने की कोशिश करने लगे।
चिट्ठी पढ़ते ही उनका चेहरा पुरनाता चेंज हो गया। लिखा था, इस चिट्ठी को पढ़ने से पहले तीन मिनट तक चुपचाप रहना।
सब ने चिट्ठी को पढ़ा और फिर तीन मिनट तक खामोश रहे। इस समय गांव में एक अजीब सी टेंशन छा गई थी। तीन मिनट बीत गए और फिर से सब एक दूसरे को देखते रहे।
फिर से एक नया संदेश मिला, अभी भी इंतजार करो। इस समय की गद्दारी करने से आपको भारी नुकसान हो सकता है। तीन मिनट तक सब चुपचाप इंतजार करो।
सबके चेहरे पर दार का रंग छा गया। क्या राज था इस पार्सल में? क्या होने वाला था अगला ट्विस्ट?
तीन मिनट बीत गए और सबने एक दूसरे को देखते हुए चुपचाप इंतजार किया। फिर से एक चिट्ठी मिली। अब जब आपने सबर से इंतजार किया तो समय आ गया है इस पार्सल को खोलने का। उसमें कुछ नहीं है, बस एक संदेश है, सबर का फल मीठा होता है।
पार्सल खोलने पर सबको हंसी आई और उनको यह समझ आया कि पेशेंस का मायने ही कुछ और होता है। और इसी तरह गांव में एक नई सीख का दौर शुरू हुआ।